हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD job में। जैसे ही जो है विज्ञापन जारी होते हैं, वैकेंसीज आती हैं, आप लोगों के लिए वीडियो बना दिया जाता है ताकि जल्द से जल्द आप लोग आवेदन कर सकें। N.C.E.R.T की तरफ से जो है वो vacancy है, सभी राज्यों के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। इस वीडियो में हम दो नए विज्ञापन की बात करेंगे। बिना फीस के आप यहाँ आवेदन कर सकते हैं। दोनों ही एडवर्टीजमेंट में सैलरी जो है सिक्सटी थाउजेंड है, मास्टर डिग्री मांगी गई है। अब चलिए देख लेते हैं एडवर्टीजमेंट। पिछले वीडियोस आप देखिएगा, लगातार जो है वो विज्ञापन जैसे ही जारी किए गए, आप लोगों को सूचित किया गया कि हाल ही में जो है N.C.E.R.T की तरफ से ग्यारह नए विज्ञापन जारी हुए हैं जहां आप आवेदन कर सकते हैं। लास्ट वीडियो में हमने तीन या चार विज्ञापन की बात की थी, Qualification क्या मांगी गई है, उम्र, इसके अलावा सैलरी, कैसे आवेदन करना है, सारी बातें। इस वीडियो में जो है हम दो नए विज्ञापन की बात करेंगे। सबसे पहला जो विज्ञापन है, कला उत्सव 2024-25, ये प्रोजेक्ट का नाम है, सीनियर कंसल्टेंट पद का नाम है। सात मई 2024 11 बजे वॉक इन इंटरव्यू के लिए जाना है। परीक्षा नहीं है, केवल इंटरव्यू के लिए चले जाना है, जो भी जगह आपको बताई जाएगी। Qualification यहाँ पर मांगी गई है, किसी भी सब्जेक्ट से आपने पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री की है, किसी भी सब्जेक्ट से पचपन प्रतिशत मार्क्स के साथ में। एस सी, एस टी और फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए जो है पचास प्रतिशत मार्क्स चाहिए। इसमें जो है एजुकेशन फील्ड में आपका पांच वर्ष का अनुभव भी मांगा गया है, चाहे वह अनुभव जो है एजुकेशनल प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का हो, डाटा कलेक्शन का हो, एनालिसिस का हो, किसी का भी हो, ठीक है। या फिर टीचिंग लाइन से आप जुड़े रहे हैं पांच सालों तक, तो बिल्कुल आप यहाँ पर अप्लाई कर दें। डिजायरेबल में जैसे अन्य में आपके पास जो है और भी क्वालिटी हो, जैसे कि कंप्यूटर की नॉलेज, आर्ट में आपका इंटरेस्ट हो, रिपोर्ट राइटिंग, प्रेजेंटेशन आप अच्छी कर पाते हैं और कला उत्सव टीम को जो है लीड कर सकते हैं। ये जो है एक्स्ट्रा क्वालिटी अगर है तो और भी अच्छी बात है, बाकी नहीं भी है तो कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। एसेंशियल Qualification में आपकी मास्टर डिग्री जरूर होनी चाहिए पचास प्रतिशत मार्क्स के साथ में और पांच साल का आपके पास अनुभव। Age यहाँ पर 65 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। तो ये जो है प्रोजेक्ट है और इस प्रोजेक्ट का जो समय है इकतीस मार्च 2025 तक के लिए है। तो यदि आप अर्न करना चाहते हैं और आपको बहुत जो है ज़्यादा जो है आवश्यकता है, मजबूरी है आपकी कि आप तुरंत जो है वो अर्न करें, तो बिल्कुल आप जो है यहाँ पर काम कर सकते हैं। और जैसे ही आपका प्रोजेक्ट complete होता है और भी रास्ते आप लोगों के लिए यहाँ पर खुल जाते हैं, बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आपको खुद ही जो है वो पता लग भी जाएगी, ठीक है। इसी नोटिफिकेशन में एक और जो है vacancy है, उसे भी अभी हम देख लेंगे। वॉक इन इंटरव्यू के लिए आपको 7 मई 2024 से 11 बजे तक पहुँचना है। कहाँ पहुँचना है? The department of education in art and aesthetics, DEAA, room number 201, second floor, GV paint block, NCERT, Shri Aurobindo Marg, New Delhi 110016। इसी में दूसरी vacancy इससे पहले वाली सीनियर कंसल्टेंट की थी और ये केवल कंसल्टेंट की है, ठीक है। अभी इसमें जो है Qualification कहा है, वही मास्टर डिग्री आपकी 55% मार्क्स के साथ में, किसी भी सब्जेक्ट से, एनी सब्जेक्ट। आप देखें यहाँ लिखा है master degree level in any subject from an Indian university. और इसमें जो है वो 3 साल का अनुभव मांग रहे हैं। एजुकेशनल, एजुकेशन फील्ड में आपका काम हो, कोई रिसर्च प्रोजेक्ट में आपने कभी काम किया हो, कोई भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में, इसमें ये मांगा गया है। और इसका भी समय 31 मार्च 2025 तक के लिए है। इसमें सैलरी जो है वो थोड़ी सी कम है, 45,000 है। और इसके लिए जो है आपको वॉक इन इंटरव्यू के लिए जाना है 8 मई 2024। इससे पहले जो हमने बात की थी तो उसमें 7 मई 2024 को पहुँचना है और इसके अंदर जो है वो नेक्स्ट डे 8 मई 2024 को एड्रेस वही है, उसी जगह पर पहुँचना है। तो आप देख लें, जिनके पास जो है 3 साल का अनुभव है तो इसके लिए आप अप्लाई कर दें और 45,000 सैलरी है। और अगर किसी के पास 5 साल का अनुभव है तो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर दें। दूसरा नोटिफिकेशन चेक करेंगे, दूसरा नोटिफिकेशन चेक कर लेते हैं। Department of education in social science, the national population educational project NPEP। Project का जो नाम है organisation of national yoga olympiad 2024। Post है जूनियर प्रोजेक्ट फेलो जेपीएफ। इसमें 40 वर्ष तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एससी एसटी फीमेल कैंडिडेट को 5 साल की जो है इसमें छूट है उम्र में, और ओबीसी कैटेगरी को 3 साल की छूट है। मास्टर डिग्री आपकी हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन में हो, या फिजिकल एजुकेशन या योगा में या स्पोर्ट्स में या सोशल साइंस में मास्टर डिग्री है 55% मार्क्स के साथ में। ओबीसी इनके लिए 50% मार्क्स है, एससी एसटी और फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए, ठीक है। तो ये कंपलसरी Qualification ये रही। 25,000 पर मंथ सैलरी रहेगी। अगर आपने नेट क्वालिफाई कर रखा है तो आपकी 25,000 फिक्स सैलरी है, और अगर आपने नहीं किया है तो 23,000। Selection प्रोसीजर क्या रहेगा, तो इसमें Selection प्रोसीजर लिखा है submission of application through email by 5:30 PM. 30 अप्रैल 2024 साढ़े पाँच बजे तक जो है एप्लीकेशन फॉर्म आप जमा करवाना है आपको या ईमेल करना है। एक मई को शॉर्ट लिस्टिंग किया जाएगा, तीन मई को इंटरव्यू रहेगा। जगह है conference room number three floor D E S S N C E R T. और इसका जो समय है, इसका समय थोड़ा सा कम है, इकतीस अक्टूबर 2024। इसमें जो है आपको ईमेल करना है application form. Interested candidate are requested to submit their application through email at N C E R T N P E P at the rate Gmail dot com. ये ईमेल एड्रेस है और इस पर जो है आप लोगों को ईमेल करना है 30 अप्रैल साढ़े पाँच बजे से पहले। ये आपको ध्यान में रखना है, इसमें ईमेल ही जो है करना है कहा गया है, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म नीचे है, तो ये एडवर्टीजमेंट रहे, ठीक है। बाकी जो है तीन नोटिफिकेशन के बारे में हम पिछले वीडियो में बात कर चुके हैं। इसमें हमने दो नोटिफिकेशन जो है अच्छे से देख लिया है। आप लोग जो है यहाँ पर job करना चाहते हैं, दोबारा से नोटिफिकेशन को अच्छे से और पढ़ना है, कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है और उसके बाद ही जो है इंटरव्यू के लिए जाना है। लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ताकि आप लोग यहाँ पर जो है आ सकें, ऑफिशियल वेबसाइट में वैकेंसीज पर डायरेक्ट आ सकें और इसमें आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा। ये देखिए, recruitment of one senior consultant and one consultant at D E A A N C R T. एक तो ये नोटिफिकेशन है और दूसरा जो है इसी के ऊपर वाला है। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं अप्लाई करिएगा, थोड़े समय के लिए ही सही, लेकिन काफी अच्छा जो है अर्न करने का मौका आप लोगों को इसमें मिलेगा। बाकी नोटिफिकेशन को हम नेक्स्ट वीडियोस में complete चेक करेंगे, क्या Qualification मांगी गई है, क्या Age है, क्या सैलरी रहने वाली है, ठीक है। तो ऐसे ही जो है वैकेंसीज आती हैं तो आप लोगों के साथ बिल्कुल शेयर की जाएगी। Thank you.